सभी दोस्तों का वेलकम है आपके अपने यूट्यूब channel पे। तो दोस्तों, आज मैं आपको दिखा रहा हूँ मैंने अपने छत पे टमाटर के प्लांट लगाए थे। तो दोस्तों, इसकी वीडियो भी मैंने दिखाई थी आपको कैसे अपने हम अपने छत पे टमाटर ग्रो कर सकते हैं। तो उसकी वीडियो आपको इस वीडियो के लास्ट में आपको दिख जाएगी। तो पहले आप ये वीडियो देख लीजिए, फिर उसके बाद वो वीडियो देख लेना। तो दोस्तों, ये देखिए, दोस्तों ये हमारे टमाटर के प्लांट हैं। तो देख सकते हैं इस पे बहुत अच्छे से फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और फ्रूटिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो दोस्तों, जब बहुत ही सर्दी ज़्यादा पड़ती तो हमारे जो टमाटर के प्लांट में फ्लावरिंग होती है वो येलो होके गिर जाती है। दोस्तों, इसका कारण होता है सूरज की सनलाइट बराबर ना मिलना। तो दोस्तों, जैसे ही मौसम 15 फरवरी के बाद होता है तो हमारे टमाटर के प्लांट पे अच्छी सनलाइट मिलती है, जिससे अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती है। तो आपको दिखा देता हूँ इसकी फ्रूटिंग, तो आप देख सकते हैं। तो देख सकते हैं इस पर फ्रूटिंग हो रही है। तो दोस्तों, आप भी अपने छत पे ज़रूर टमाटर लगाएँ और ऑर्गेनिक खेती ज़रूर अपने टेरेस गार्डन पे कर सकते हैं। देखिए, मैं अपने छत पे ही बैठा हुआ हूँ और आप देख सकते हैं इस पे काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और एक प्लांट पे आपको 40 से 50 किलो तक फ्रूट ज़रूर मिल सकता है अगर आप अच्छे से उस पर फर्टिलाइज़र देते हैं। तो आपको दूसरा अपना प्लांट दिखाता हूँ। तो देखिए, दूसरा प्लांट मेरा ये सामने है, तो आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें कई गुच्छों में फ्लावर फ्रूट लगे हुए हैं। तो आप देख सकते हैं उधर भी फ्रूट लगा हुआ है। तो दोस्तों, अगर इसकी खाद की बात की जाए तो दोस्तों सबसे अच्छी केचुआ खाद होती है, जो बर्मी कंपोस्ट जिसे कहते हैं। अगर वो आप हर पंद्रह दिन में इसको एक बार देते हैं तो काफ़ी अच्छे से इसे फ्रूटिंग में इसकी मदद करता है। और दोस्तों, सबसे ज़्यादा खेल होता है इसे सनलाइट। दोस्तों, अगर आपने अपने टमाटर का प्लांट को फुल दिन की सनलाइट में रख रखा है तो आप उसे कम खाद भी देंगे तो भी वो अच्छे से जो फ्रूटिंग करेगा। तो दोस्तों, और एक बात का आपको ख्याल ज़रूर रखना है कि इसको आपको बड़े गमले में लगाना है। तो दोस्तों, बड़ा गमला देखिए मैंने क्या लगा रखा है। तो ये देखिए, ये लकड़ी की देखिए खांचा बना हुआ है। तो दोस्तों, मैंने इसमें इसको लगा रखा है। तो इससे इसमें ज़्यादा स्पेस इसको मिली है, जिससे जड़ें ज़्यादा ग्रो हो सकें। और उधर मैंने एक पानी का टब ले रखा है जो कि टूट गया था, तो मैंने उसमें मिट्टी भर के भर के और उसमें लगा दिया है। और देखिए, काफ़ी अच्छे से फ्रूटिंग ले रहा है इस पर। तो आप भी इसको बड़े गमले देंगे, अगर आप छोटा गमला देंगे तो आपको उस हिसाब से फ्रूटिंग इसकी नहीं मिल पाएगी। अगर आप इसे बड़ा स्पेस देते हैं, 15 से 20 इंची देते हैं, तो आप एक प्लांट से 50 किलो तक टमाटर ले सकते हैं। तो चलिए, मैं पहले अपने आप को अपनी फ्रूटिंग आपको टमाटर प्लांट की दिखाता हूँ। तो देखिए, तो देख सकते हैं इस पे गुच्छों में फ्रूटिंग हो रही है और जैसे ही जैसे मार्च का समय आएगा तो ये पकने भी शुरू हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं।
तो ये देखिए गुच्छे में एक एक गुच्छे में पाँच पाँच टमाटर लगे हुए हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। तो आपको भी मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप अपनी एक छोटी सी बगिया ज़रूर टेरेस गार्डन पे तैयार करें दोस्तों। ऑर्गेनिक खाने का कुछ अलग ही मज़े होता है। दोस्तों ये देख सकते हैं। तो देख सकते हैं पूरा टमाटर से मेरा जो प्लांट है लदा हुआ है और अभी ये टमाटर छोटे धीरे धीरे जैसे ही ये बड़े होंगे तो और भी इनका वज़न होगा। तो उसके लिए देखिए मैंने ये सहारा दे रखा है ताकि हमारा प्लांट डैमेज ना हो। तो दोस्तों आपको इस बात का भी ख्याल रखना है कि जैसे फ्रूटिंग जब ज़्यादा होने लगती है तो प्लांट पे वज़न गिरने लगता है। तो दोस्तों ये सब बातों का ध्यान रखना और सर्दियों में दोस्तों टमाटर जल्दी नहीं लगते हैं। देखिए ऐसे येलो होके कलियाँ गिर जाती। तो दोस्तों ये नेचर से जुड़ा हुआ काम है, इसमें आपको घबराना नहीं है। पर जैसे ही पंद्रह फरवरी के बाद का टाइम आता है तो फिर अच्छे से फ्लावरिंग होती है, कुछ इस तरह से देख सकते हैं। दोस्तों इस पर फ्लावरिंग जितनी हो रही है, देख रहे हैं, उतने ही इस पर ज़्यादा टमाटर लगेंगे। दोस्तों मैं इसकी एक हार्वेस्टिंग वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, दिखाऊंगा कि कितने हमने टमाटर तोड़े हैं। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को subscribe करके रखिएगा, तभी आपको वो वीडियो मिल पाएगी। और बेल आइकन ज़रूर ऑन कीजिएगा। तो देख सकते हैं कितनी इस पर फ्लावरिंग हो रही है और धीरे धीरे अभी हफ्ते के अंदर ही इसमें टमाटर बनने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों और इसे हमें खाद भी बराबर देती रहना है। देखिए दोस्तों अगर हम इसे खाद बराबर नहीं देंगे तो ये खाना कहाँ से अपना बनाएगा पौधा, और सनलाइट भी बहुत ज़रूरी होती है। तो आपको ये दो तीन बातों का ख्याल रखना है अगर आपको अच्छे से फ्रूटिंग लेनी है। तो दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको कैसी लगी आप लाइक ज़रूर कीजिए और बताइए। अगर आपको वीडियो ना अच्छी लगी तो इसे डिसलाइक भी कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं मेरे टमाटर। और दोस्तों एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ। दोस्तों जो हमारे नए गार्डन होते हैं, नए गार्डन, तो उनको ये आती है प्रॉब्लम, ये देख सकते हैं ये पीले पत्ते जो हो रहे हैं ना, तो दोस्तों ये नेचर से जुड़ा हुआ काम है। जब सूरज की सनलाइट जैसा कि मैंने बताया नहीं मिलती है तो हमारे पत्ते जो पीले होके गिर जाते हैं, पर जैसे ही बाहर के दिन आते हैं तो इनमें नई ग्रोथ आती है ये इस तरह से। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ये सब नेचर से। और दोस्तों इसमें जो है मिली बग बहुत जल्दी लगते, तो आप इसमें नीम ऑयल स्प्रे करते रहिए। अगर आपको नीम ऑयल नहीं पता कौन सा बढ़िया होता है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं आपको एक अच्छा सा नीम ऑयल बता दूंगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, और अपनी Gardening को एंजॉय करते रहिए। फिर मिलते हैं जल्द ही। तो लास्ट में आपको वीडियो देखने को मिल जा रही है, तो इस वीडियो को प्ले करके ज़रूर देखिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।